इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Brivajoy 50 टैबलेट एपिलेप्सी में दौरे यानी कि फिट्स के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली एक एंटी एपिलेप्टिक दवा है। इसे अकेले या अन्य दवाओं के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है। जब तक आप इसे लेना जारी रखते हैं तब तक यह दौरों को रोकने में मदद करता है। Brivajoy 50 टैबलेट मस्तिष्क में असामान्य इलेक्ट्रिकल गतिविधि को संदमित करता है। आप इसे नियमित रूप से खाने के साथ या बिना खाए ले सकते हैं, लेकिन सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए प्रत्येक दिन इसे एक ही समय पर लेने की कोशिश करें। Dose और कितनी बार आपको इसे लेने की ज़रूरत है यह आपके डॉक्टर द्वारा बताए जाएंगे ताकि आपको अपने दौरों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। इसे धीरे धीरे बढ़ाया जा सकता है। आमतौर पर लंबी अवधि के इलाज के रूप में इसकी सलाह दी जाती है। अगर आपको बेहतर महसूस होने लगा है तब भी डॉक्टर की सलाह अनुसार इसका सेवन जारी रखना चाहिए। अगर आप खुराक रोक देते हैं या लेना भूल जाते हैं तो आपको और अधिक खराब दौरे आ सकते हैं। डीओ जब तक आपका डॉक्टर न कहे तब तक इस दवा का सेवन बंद न करें। ऐसा इसलिए है क्योंकि दवा अचानक बंद कर देने से आपके दौरों की स्थिति और अधिक बिगड़ सकती है। Some common side effects of this medicine include dizziness, headache, nausea, and vomiting. You may also experience behavioral changes, aggressive behavior, irritation, agitation, etc. Side effects are more common during the first few weeks and usually lessen as your body gets used to the medicine. इनमें से अधिकांश साइड इफ़ेक्ट के लिए किसी भी चिकित्सकीय सहायता की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन इनमें से कुछ गंभीर हो सकते हैं। इस दवा से इलाज कराने वाले कुछ लोगों को खुद को नुकसान पहुंचाने या मारने के विचार आए हैं। अगर आपके मूड में खराब बदलाव आ रहा हो तो अपने डॉक्टर से बात करें। इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर या किडनी से संबंधित कोई समस्या, डिप्रेशन है या आत्महत्या के ख्याल आते हैं, या आप गर्भवती हैं, गर्भ धारण करने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए। माताओं को इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।